हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। दोस्तों, आप लोगों को कोई ना कोई हॉबी ज़रूर होती है, लेकिन जो प्लांट लगाने की हॉबी है, प्लांट लगाने के शौकीन है, वो हर आदमी में प्लांट लगाने की हॉबी होती है। तो आपने कभी ना कभी कोई प्लांट अपने घर में ज़रूर लगाया होगा, चाहे वो फ्लावरिंग प्लांट हो, चाहे वो परमानेंट प्लांट हो। तो दोस्तों, आज एक मैं आपके लिए ऐसे परमानेंट प्लांट का वीडियो लेके आया हूँ और उसकी केयर और मेरे पास कौन कौन सी उसकी variety है उसके ऊपर आज बात करूँगा। सबसे पहले तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। चलो आप वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। वो प्लांट है snake plant. स्नेक प्लांट एक परमानेंट प्लांट है। स्नेक प्लांट एक परमानेंट प्लांट है। इसे आप इजीली अपने garden में ग्रो कर सकते हो। एक बार आपने इसे लगा लिया तो हज़ारों प्लांट बन जाते हैं एक प्लांट से। और आज मैं आपको जो मेरे पास सात आठ प्रकार के स्नेक प्लांट है उनके नाम भी बताऊंगा, प्राइस भी बताऊंगा और उसकी कैसे केयर करनी है वो भी बताऊंगा। वीडियो में बने रहना, वीडियो आपको बढ़िया लगेगी, इन्फॉर्मेटिव लगेगी। सबसे पहले मैं प्लांट की बात करूं, ये है, इसको बोलते हैं गोल्डन ग्रीन। दोस्तों, इसका पत्ता थोड़ा मोटा होता है और ये तीन से चार फुट हाइट इसकी हो जाती है। अगर आप इसे नर्सरी से लेने जाओगे तो आपको ये टू हंड्रेड रुपीज़ का मिलेगा। लगाने का तरीका एक ही है प्लांट को। इसके लिए जो मिट्टी चाहिए वो आपको वेल ड्रेन चाहिए, पोरस मिट्टी चाहिए और इसे काउडंग कंपोज में मिट्टी को लगाओ इसको तो ये अच्छा चलेगा। पानी हमेशा देख के देना है। इसकी जो मिट्टी है जब सूख जाए तब ही इसको पानी देना है। नेक्स्ट प्लांट की बात करूं तो दोस्तों वो है सिलेंड्रिका स्नेक। ये देख सकते हो आप, ये भी स्नेक प्लांट है। ये देखो, ये है सिलेंड्रिका स्नेक। अगर बात करूं इसके प्राइस की तो दोस्तों ये आपको नर्सरी से 300 टू 400 रुपीज़ का मिलेगा, थोड़ा कॉस्टली होता है। अब मैं अगले प्लांट की बात करता हूं दोस्तों, वो है ये गोल्डन ग्रीन ड्वार्फ। ड्वार्फ छोटा golden green dwarf snake plant है ये।
ये देख सकते हो आप। इसका अगर प्राइस की बात करूं, ये एक प्लांट आपको नर्सरी से 100 टू 150 रुपीज़ का मिलेगा। नेक्स्ट प्लांट की बात करूं वो है ये वाला। इसका दोस्तों थोड़ा नाम में कंफ्यूजन है, नाम नहीं इसका मेरे को पता, लेकिन ये भी ड्वार्फ Variety है स्नेक प्लांट की, कॉमन और ड्वार्फ Variety है। इसका एक ये भी प्लांट है, बेबी प्लांट इसका निकला था पप्स, तो प्लांट बन गया। नेक्स्ट प्लांट की बात करूं दोस्तों, जो मेरा फेवरेट प्लांट है ये है गोल्डन फ्लेम। इसे गोल्डन फ्लेम बोला जाता है दोस्तों। आप देख सकते हो जैसे गोल्डन के इसकी पूरी लीफ गोल्डन है। इसका प्राइस नर्सरी में दोस्तों टू हंड्रेड रुपीज़ है, लेकिन ये रेयर स्नेक प्लांट है, ज़्यादातर नर्सरियों में नहीं मिलता है ये वाला। लगाने का प्रोसीजर सभी का सेम है स्नेक प्लांट का। और जो देसी वाला होता है स्नेक प्लांट, ये है एक मेरे पास, ये मैंने सतारह इंच सोलह इंच के गमले में लगा हुआ है। आप देख सकते हो कितना हैवी है, कितना बड़ा है। ये छः फुट साढ़े छः फुट इसकी हाइट हो जाती है। दोस्तों अगर आप स्नेक प्लांट लगाते हो तो इसके लिए गमला इसके साइज़ के अकॉर्डिंग ही लेना। जैसे ये छोटा प्लांट है मेरा, ये वाला देखो, इस जैसे ये छोटा प्लांट है और इसको मैं ऐसे गमले में लगा दूंगा बड़े में, बारह इंच या चौदह इंच में, तो ये मेरा स्नेक प्लांट है जो ये रूट रॉट हो जाएगा, इसकी जड़ों में फंगस लग जाएगी, ये ख़राब हो जाएगा प्लांट। ठीक है जी। ये थोड़े से स्लो ग्रोइंग होते हैं, धीरे धीरे बढ़ते हैं ये प्लांट। इनका जो ग्रोइंग टाइम होता है ये मार्च से लेकर आप इसे दिसंबर तक लगा सकते हो अपने garden में। इजीली ग्रो कर जाता है। नॉर्मल मिट्टी, नॉर्मल मिट्टी लेनी है आपने, थोड़ी सी उसमें सैंड डालो, कोकोपीट डालो और काउडंग कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट डाल के मिलाकर इसको लगा दो, आपका प्लांट अच्छे से चलता रहेगा। हर साल इसमें पप्स निकलते रहते हैं। जैसे आप ये देख सकते हो इसमें कितने सारे पप्स बने हुए हैं, उतने ही ये प्लांट बन जाते हैं। जब इसकी आप रिपोर्टिंग करोगे तो उन पप्स को आप अलग करके नया प्लांट बना सकते हो। ये थी मेरी स्नेक प्लांट पे एक छोटी सी वीडियो। अगर दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.